तो गाइस आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं Mechanical Pencils का पार्ट टू वीडियो। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारे पास काफ़ी सारे Mechanical Pencils अवेलेबल हैं। ये काफ़ी सारी प्राइस रेंज में आपको देखने को मिल जाएंगी एंड गाइस इनमें से काफ़ी सारी पेंसिल्स बेस्ट सेलर्स भी हैं। तो गाइस मेरा नाम है Arpit और आप देख रहे हैं स्टूडेंट Yard, जब हम आपके लिए लेके आते हैं India best stationery content. तो गाइस आज मैं आपको पहले बता देता हूँ हमारे पास कौन कौन सी Mechanical Pencils अवेलेबल है। हमारे पास अवेलेबल है Maped की तरफ से आने वाली ऑटोमेटिक ब्लैक पेप्स पेंसिल का पैक। Then we have Pentel की तरफ से आने वाली Graphgear 800, then we have Graphgear 600। उसके बाद है हमारे पास Sakura की तरफ से आने वाला Mechanical Pencils का कॉम्बो, ये अमेजोन पे बेस्ट सेलर भी था। Then हमारे पास है Derwent की तरफ से आने वाली precision mechanical pencil, again a best seller. उसके बाद एक Rotring की तरफ से आने वाली Mechanical Pencil, इसका मॉडल है Tikky mechanical. Then guys last में है हमारे पास, आप इसको कह सकते हैं so called the king of mechanical pencils, जो कि है Pentel की Graphgear 1000। तो आपको याद होगा हम एक Mechanical Pencils का पार्ट वन वीडियो आपके लिए लेके आए थे, जहां पे हमने काफी सारी बजट Mechanical Pencils को कंपेयर किया था। तो वो वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। आज का जो वीडियो है यहाँ पे हम थोड़ी सी प्रीमियम पेंसिल्स को चेक करने वाले हैं। तो गाइस एक एक करके हम सारे Mechanical Pencils को रिव्यू करेंगे, नीचे टाइम स्टैम्प्स आपको मिल जाएंगे, तो आप स्पेसिफिक पेंसिल का रिव्यू देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारी सबसे कॉस्टली पेंसिल जो कि है Pentel Graphgear 1000 के साथ। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास आ गई है हमारी Pentel की तरफ से आने वाली Graphgear 1000 पेंसिल। ये जो Mechanical Pencil काफी हाई क्वालिटी है, ये आपको मिल जाती है point three, point five, point seven and point nine M M sizes में। ये जो पेंसिल होती है गाइस काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी में आती है, पूरी मेटेलिक पेंसिल है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप की फील होती है, काफ़ी प्रीमियम बिल्ड में आती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Graphgear 1000 यहाँ लिखा हुआ है एंड यहाँ पे मेरे पास पॉइंट फाइव एम वर्जन है, तो यहाँ पे एच बी मेंशनड है, आप जो भी लेंगे वो यहाँ पे मेंशन रहेगा। Then नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे ग्रिप काफ़ी अच्छी है इसकी, यहाँ पे ना काफ़ी यूनिक कॉम्बिनेशन है ऑफ मेटल एंड रबर। यहाँ पे मेटेलिक आपको क्रॉस हेयर मिलते हैं ग्रिप के लिए एंड बीच बीच में ना काफ़ी अच्छी रबराइज सेक्शन दिए गए हैं, तो ये मुझे काफ़ी यूनिक लगे। तो ये मेटल और रबर की जो ग्रिप है पकड़ने में काफ़ी प्यारा ग्रिप देती है। यहाँ पे आप ऊपर देखेंगे तो आपको इसकी क्लिप दिखेगी जो अगेन मेटेलिक है, काफ़ी प्यारी क्लिप है। यहाँ पे पॉइंट फाइव मेंशनड है एंड यहाँ पे आपको बटन दिखेगा जिससे आप इसको प्रेस करके बाहर निकाल पाएंगे, तो ये Mechanical Pencil बाहर आ जाती है। एंड ये जो है ये रिट्रैक्टेबल मॉडल है, तो इसकी खास बात ये होती है कि जैसे आप इसको दबाएंगे तो ये अंदर भी चली जाती है, मतलब पूरे टाइम आपकी जो निब है वो बाहर नहीं रहती, तो आपको टूटने का डर नहीं रहता। जैसे आप चाहते हैं आपका यूज़ हो गया है तो सिंपल आप इसको यहाँ से प्रेस कीजिए एंड ये अंदर चली जाती है। तो ये रिट्रैक्टेशन के साथ आती है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो हम टेस्ट करके देखते हैं हमारी क्लासमेट की पर्ल्स नोटबुक पे। तो गाइस ओवरऑल यहाँ पे देखेंगे आप ये एच बी पेंसिल है एंड काफ़ी प्रिसाइज चल रही है, काफ़ी प्यारी यहाँ पे चल रही है ये। ये बेसिकली मैकेनिकल ड्राफ्टिंग पेंसिल होती है, तो जो इंजीनियर्स वगैरह होते हैं वो उसको काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, जो आर्किटेक्ट्स वगैरह होते हैं इन ड्राफ्टिंग। तो काफ़ी प्यारी चल रही है, इसे कुछ लिख के देखते हैं हम। हेलो एवरीवन, तो ओके तो काफ़ी स्मूथ चल रही है। तो मेनली गाइस इसका यूज़ आप कर सकते हैं अगर आप एक इंजीनियर है तो ड्राफ्टिंग वगैरह में कर सकते हैं, या मेनली अगर आप एक आर्टिस्ट है ना तो उसको लॉन्ग आवर्स तक होल्ड करके यूज़ करना काफ़ी कंफर्टेबल एक्सपीरियंस रहेगा एंड काफ़ी प्रीमियम लगती है होल्ड करने में। नॉर्मल अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट्स के लिए, अगर आप नॉर्मल राइटिंग के लिए सोच रहे हैं तो गाइस इसका जो प्राइसिंग आता है वो अराउंड वन थाउजेंड रुपीज़ आपको देखने को मिलता है। तो नॉर्मल स्टूडेंट्स को तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि नॉर्मल लिखने के लिए हमारे पास बजट में बहुत ज़्यादा अच्छे ऑप्शन अवेलेबल हैं। लेकिन अगर आप एक प्रोफेशनल ग्रेड पेंसिल लेना चाहते हैं, आप एक फुल टाइम आर्टिस्ट हैं या इन्वेस्ट करना चाहते हैं एक ऐसी Mechanical Pencil में जो बहुत लंबा चले एंड आपको ना ओवरऑल पकड़ने में ऐसा लगे कि आप एक हाई क्वालिटी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, तो डेफिनेटली गाइज मैं आर्टिस्ट एंड जो इंजीनियर्स हैं उनको ये डेफिनेटली रिकमेंड कर सकता हूँ। हमारी नेक्स्ट पेंसिल आ गई है Rotring की तरफ से। तो this is the Rotring Tikky mechanical pencil से कुछ इस टाइप की दिखती है, कुछ इस टाइप का बॉक्स हमको यहाँ पे इसका देखने को मिल जाता है। इसको हम ओपन कर लेते हैं यहाँ से। ओके, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी गाइस इसकी एमआरपी जो कि थ्री फिफ्टी रुपीज़ मेंशन है। कई बार आपको अराउंड ये टू फिफ्टी, थ्री हंड्रेड तक भी मिल जाती है। इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं तो ये हमारी Mechanical Pencil निकल के आई है। तो कुछ इस टाइप का इसका लुक है गाइस। ओवरऑल यहाँ पे एक स्टिकर लगा है, इसको हम निकाल देते हैं। ओके, इसको हमने निकाल दिया है। Then यहाँ पे काफ़ी अच्छी पेंसिल लग रही है। यहाँ पे इसका जो सबसे अच्छा मुझे आ, फील आया वो है इसका ग्रिप का, काफ़ी यूनिक सा ग्रिप है गाइज। यहाँ पे जो ग्रिप है रबराइज ग्रिप है, बीच बीच में प्लास्टिक के एलिमेंट्स दिए गए हैं, तो पकड़ने में काफ़ी यूनिक है। इस टाइप का ग्रिप मैंने पहले कभी यूज़ नहीं किया है। तो एंड जो बिल्ड क्वालिटी है एंड जो इन हैंड फील है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा वेट है इसके पास। यहाँ पे मेंशन है Rotring Tikky 0.7। इसको आप यहाँ से प्रेस करेंगे तो आप इसकी लीड यहाँ से निकलने लगेगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं कुछ इस टाइप की इसकी लीड यहाँ से डिस्पेंस होती है। इसको भी हम यूज़ करके देखते हैं। ओके, तो काफ़ी अच्छा ये भी चल रही है। एज कंपेयर टू पेंटेल उतना स्मूथ मुझे एक्सपीरियंस नहीं लगा, बट फिर भी guys for the price this is good. तो इससे भी हम लिखते हैं हेलो एवरीवन। ओके, तो गाइस ये थी हमारे पास Rotring की तरफ से आने वाली टिकी। अब आ जाता है हमारी नेक्स्ट Mechanical Pencil पे जो कि है Derwent की तरफ से आने वाली प्रिसिजन पेंसिल। ये गाइस अमेजोन पे बेस्ट सेलर भी थी। इसका जो प्राइस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है वो है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो फॉर फोर हंड्रेड रुपीज़ आपको देखने को मिलती है। कई बार ये डिस्काउंट पे भी चल रही होती है तो आप इसको ले सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इस टाइप की पैकिंग में ये आती है। इसको ओपन हम कर लेते हैं। इसमें आपको एक लीड बॉक्स भी देखने को मिलता है, साथ में कुछ इरेजर्स भी देखने को मिलती हैं। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओके, तो हमने इसको ओपन कर लिया। यहाँ हमको देखने को मिली है कुछ लीड्स, यहाँ पे कुछ हमें इरेजर टिप्स देखने को मिली हैं तीन, एंड यहाँ पे हमारी Mechanical Pencil, इसको रखते हैं साइड में। तो ओवरऑल गाइस ये रही हमारी Mechanical Pencil, कुछ ऐसी दिखती है ये। तो ओवरऑल इसकी जो क्वालिटी है ये काफ़ी अच्छी फील हो रही है। यहाँ पे पूरी मेटेलिक बिल्ड क्वालिटी में आती है। ये इसका कुछ क्लिप है, क्लिप भी आपको ओपन हो जाता है, पॉइंट फाइव एम एम में ये दिखती है। यहाँ पे Derwent Precision लिखा हुआ है। होल्ड करने में काफ़ी अच्छा फील मुझे दे रही है। ऊपर मुझे थोड़ी सी टॉप हैवी लगी, मतलब यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हैवी इस साइड ये टॉपल सी हो रही है। इसको अगर मैं यहाँ से प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं इसकी लीड यहाँ से डिस्पेंस होती है।
और एक सॉलिड बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे मुझे लगी इसकी। इसके साथ हमको देखने को मिलती है कुछ इस टाइप की पॉइंट फाइव एम एम लीड्स, इस टाइप का अच्छा सा एक पैक आता है। तो गाइस इसको ओपन करने के लिए आपको सिंपली यहाँ से इसको दबाना है, तो यहाँ पे जो ओपनिंग है वो खुल जाती है। देन आप ओपन करेंगे तो यहाँ से आपकी जो लीड्स है वो बाहर निकल के आ जाएंगी कुछ इस टाइप से। तो इसमें गाइस कुछ इस टाइप की लीड्स आपको देखने को यहाँ पे मिलती है। एंड आपको बंद करना है तो इसको बंद कर दीजिए, वापस को दबाएंगे तो देखिए यहाँ पे लीड नहीं आएंगे। तो इस टाइप का काफ़ी अच्छा सा ये मुझे एक लेड स्टोर करने का काफ़ी अच्छा क्यूट सा बॉक्स लगा। एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलती है गाइस कुछ इरेजर टिप्स, तो इनको आप कहाँ लगा सकते हैं गाइस, यहाँ पे इसको ओपन होता होगा ये। ओके, तो यहाँ आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे क्यूट सी इरेजर भी देखने को मिलती है। अगर ये ख़त्म हो जाए तो आपको उसको रिप्लेस कर सकते हैं with these three external tips. तो यहाँ पे आप इनको चेंज कर सकते हैं। इसको यूज़ करके देखते हैं गाइस, तो चलने में तो ये मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। डेफिनेटली Rotring से ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रही है ये यूज़ करने में, मुझे ज़्यादा बेटर इसका इन हैंड फील भी ज़्यादा बेटर लगा। अगर आप एक आर्टिस्ट है ना तो उसके हिसाब से शेडिंग के लिए ना मुझे बहुत ज़्यादा प्रिसाइज सा मतलब ये फील दे रही है। इसका जो यहाँ पे इवन ये वाला सेक्शन भी है कोनिकल, काफ़ी ज़्यादा प्रिसाइज सा फील दे रहा है। इससे हम कुछ लिखते हैं, ओके ओके। बट गाइस यहाँ पे इसका लेड अगर आप थोड़ा ज़्यादा निकालते हैं तो जैसा भी आपने कहा ये ब्रेक हो गया है, तो ज़्यादा आपको नहीं निकालना है, इसको आपको कम निकाल के रखना है। तो गाइस ओवरऑल ये जो Mechanical Pencil मुझे काफ़ी पसंद आई। बस इसमें एक पॉइंट, अगर आप इसको वर्टिकली ऐसे रख के यूज़ करते हैं तब तो काफ़ी प्रिसाइज फील होती है, बट अगर आप थोड़े से एंगल पे इसको रख के यूज़ करते हैं ना तो मुझे ये थोड़ी सी ना टॉप हैवी ज़्यादा लगी। वैसे ये है नहीं, ओवरऑल प्रॉपरली बैलेंस्ड ही है, बट पता नहीं यूज़ करते टाइम ऐसा लग रहा है हल्का सा इसका टॉप सेक्शन थोड़ा हैवी है। तो अब आते हैं हमारे नेक्स्ट पेंसिल की तरफ गाइस, जो कि है कॉम्बो पैक फ्रॉम साकुरा। इस टाइप का आपको यहाँ पे ये पैक देखने को मिलता है। पीछे आप देखेंगे तो यहाँ पे इसका प्राइस मेंशन है two seventy five rupees per pack. इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के लिए सिंपली आपको उसको पुल आउट करना है एंड इसमें से ये तीन चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। तो यहाँ हमें देखने को मिली है एक Mechanical Pencil, कुछ लेड्स एंड एक साकुरा का फोम इरेजर। तो गाइस बात कर लेते हैं Mechanical Pencil की। तो यहाँ पे ये जो पेंसिल है ये आपको प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी में देखने को मिलती है। पॉइंट नाइन एम एम में ये है साकुरा वन टू नाइन। इसकी जो क्वालिटी है वो डेफिनेटली मुझे इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई है, ये थोड़ी सी हल्की बिल्ड क्वालिटी में मुझे लग रही है। बट अगेन गाइज यहाँ पे आपको ये जो पैक आता है ये टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का मिल जाता है एंड उसमें आपको लेड एंड ये भी देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली इस बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक है, बट ओवरऑल पकड़ने में अच्छा फील दे रही है। इस टाइप की इसकी यहाँ पे लेड डिस्पेंसर है, इसको मैं बंद करता हूँ। एंड गाइज यहाँ पे आपको उसका क्लिप, मेटेलिक क्लिप देखने को मिलता है एंड यहाँ पे इसका ये जो ऊपर हेड है इसको आप दबाएंगे तो यहाँ पे आप इस टाइप से देख सकते हैं। ओके, तो इसके अंदर लेड नहीं आई है, तो वैसे मुझे लेड डालनी पड़ेगी। ओके, तो यहाँ पे मैंने लेड ली है एक एच बी। ओके, एंड यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। यहाँ पे गाइस ये पॉइंट नाइन एम एम में है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी थिक लग रही है लेड। ओके, इसको आपको दबा के रखना है, आप इसको प्रेस करेंगे तो अंदर चली जाती है। देन आप देखेंगे तो ये ईजिली यहाँ पे डिस्पेंस हो रही है कुछ इस टाइप से। ओके, सबसे अच्छी बात इसको यूज़ करते टाइम मुझे सबसे अच्छी एक बात ये लगी, काफ़ी लाइट है एंड गाइस चलने में काफ़ी स्मूथ लग रही है, मुझे काफ़ी स्मूथ लग रही है। तो ओवरऑल जो इसमें शेड आ रहा है वो काफ़ी अच्छा है। डेफिनेटली मेटेलिक बिल्ड क्वालिटी तो नहीं है, बट ओवरऑल जो चल रही है ना और इन हैंड फील दे रही है, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा इसका पसंद आया है। सब कुछ लिखते हैं। ओके, एंड लिखने में भी काफ़ी अच्छा फील आ रहा है मुझे। तो ओवरऑल जो आज की बिल्ड है वो इतना फील नहीं हो रही है, काफ़ी हार्ड मटेरियल है यहाँ पे। तो यूज़ करते टाइम मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, देखने में इतना अच्छा नहीं लगा था। बट इनको जब इसको जब मैं यूज़ कर रहा हूँ तो काफ़ी अच्छा फील दे रही है। देखते हैं इसकी लेड टूटती है कि नहीं। ओके, मैंने काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगाया बट ये नहीं टूटी है, बहुत अच्छी बात है। एंड साथ में ये पॉइंट नाइन एम एम भी है तो I guess इसमें स्ट्रेंथ ज़्यादा है। तो काफ़ी मुझे ये अच्छी पेंसिल लगी यूज़ करते टाइम, ये काफ़ी अच्छा फील दे रही है इन हैंड। तो गाइस यहाँ पे अब हमारे पास आ चुकी हैं दो और Mechanical Pencil जो कि है पेंटेल की तरफ से आने वाली ग्राफ के 600 एंड 800। अब यहाँ पे जनरली लगता है कि यार 800 महंगी होगी, 600 सस्ती होगी, बट इनका मैंने यहाँ प्राइसिंग देखा तो जो 800 है वो वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ की है एंड 600 आपको टू फोर्टी नाइन की देखने को मिलती है। तो गाइस देख लेते हैं आ, इनकी क्वालिटी कैसी है। तो एक एक करके यहाँ पे इनको अनबॉक्स करते हैं। ओके, तो guys this is the Pentel Graphgear 800। Okay, तो पकड़ने में तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी लग रही है यार, इसको पकड़ने में काफ़ी हैवी लगी है। सिक्स हंड्रेड को भी हम अनबॉक्स साथ में कर लेते हैं, पैक को रखते हैं साइड में। तो this is the Pentel Graphgear 600। आप दोनों ही पेंसिल के साइड बाय साइड देखेंगे तो काफ़ी सिमिलर आपको यहाँ लग रही होंगी, बट इनमें डिफरेंस मुझे लग रहे हैं। एक एक करके दोनों को रिव्यू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं हमारी 800 को जो सस्ता मॉडल मुझे लगा। तो आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे as compare to Pentel Graphgear 1000 similar design दिया गया है। यहाँ पे भी आपको मेटल के साथ रबराइज ग्रिप देखने को मिलती है। यहाँ पे जो क्वालिटी थी वो अलग ही लेवल की थी, यहाँ पे जो आपको क्रॉस हैचिंग दी गई थी अलग ही लेवल की थी। बट गाइस इवन यहाँ पे भी आप देखेंगे तो काफ़ी कंफर्टेबल मुझे फील आ रहा है। यहाँ पे जो रबराइज ग्रिप है एंड मेटल है तो काफ़ी एक अच्छा कॉम्बिनेशन दे रहे हैं। ऊपर जो आपको क्वालिटी मिलती है वो डेफिनेटली प्लास्टिक मिलती है, बट यहाँ पे मुझे ना काफ़ी अच्छा इन हैंड फील दे रही है ये पेंसिल। यहाँ पे इसका जो डायमीटर है थोड़ा ज़्यादा है as compare to Graphgear 1000, but पकड़ने में अगेन काफ़ी कंफर्टेबल है। यहाँ पे इसका क्लिप है, आप इसको प्रेस करेंगे तो काफ़ी अच्छे से काफ़ी स्मूथली ये डिस्पेंस कर रही है इसके लेड को। अब बात कर लेते हैं हमारी दूसरी पेंसिल जो कि है ग्राफ गियर 600। यहाँ पे इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना डेफिनेटली पकड़ने में डिफरेंस फील होता है यहाँ पे मुझे। एंड यहाँ पे जो ग्रिप भी देखेंगे मेटेलिक ग्रिप आपको दे रखी है। अगेन यहाँ पे इस टाइप की रबराइज ग्रिप तो नहीं है, बट यहाँ पे आपको ऐसे सर्कल्स मिल जाएंगे। इसको पकड़ने में भी काफ़ी अच्छी मुझे ग्रिप लग रही है। इसको आप ऊपर से यहाँ पे प्रेस करेंगे तो यहाँ से आपकी लीड डिस्पेंस हो जाएगी। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मेंशनड है एच बी, ऊपर यहाँ पे मेंशनड है, इसमें ऐसा कुछ यहाँ पे मेंशन नहीं था। तो यहाँ पे आपको मेंशनिंग दिख जाएगी कि एक एच बी पेंसिल, इसको आप ओपन कर सकते हैं क्या। ओके, तो यहाँ से ये ओपन भी हो जाती है। तो, तो यहाँ पे आपको इरेजर देखने को मिल जाती है कुछ इस टाइप से। एंड अंदर से आप देखेंगे तो गाइज यहाँ पे आप अपनी लेड भी स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमको कुछ एक्स्ट्रा लेड भी देखने को मिली है। तो यहाँ पे मुझे अराउंड फाइव एक्स्ट्रा लेड साथ में कंपनी ने दी हुई है। तो ये काफ़ी अच्छी बात लगी कि आप इसके अंदर ही लेड स्टोर भी कर सकते हैं, देन आप इसको वापस बंद कर सकते हैं एंड इस पोर्शन को लगा सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे मुझे इसकी लगी। इन दोनों ही पेंसिल्स को हम यूज़ करके देखते हैं। तो पहले मेरे पास आ गई है पेंटेल की ग्राफ गियर 800, तो उससे मैं शेड करता हूँ। काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस है यार गाइस, काफ़ी अभी तक का one of the smoothest experience मुझे लगा। And for the price of one ninety nine rupees guys this is exceptional. तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ उससे बहुत ही ज़्यादा बटरी स्मूथ सा फील आ रहा है, मुझे पता नहीं ऐसा क्यों है।
बट गाइस काफ़ी अच्छा फील मुझे यहाँ पे लगा। This is Pentel Graphgear 800 काफ़ी अच्छा फील आया। इसको देखते हैं इसकी लेड टूटती है कि नहीं। ओके नहीं टूट रही, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पे भी बहुत अच्छी बात है ये। एंड गाइस एक्सेप्शनली स्मूथ है मतलब यूज़ करने में ना बहुत ही ज़्यादा स्मूथ सा फील आ रहा है। मुझे पता नहीं ऐसा लेड की वजह से या पेंसिल का बिल्ड ऐसा है बट बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस मुझे इसका लगा। And for the price of guys one ninety nine rupees मतलब दिस इज़ वेरी गुड यार this is very good pencil and यहाँ पे ये वाली पेंसिल भी हम टेस्ट कर लेते हैं ग्राफ गियर सिक्स हंड्रेड ओके तो जब मैं इसको होल्ड कर रहा हूँ ना तो इसमें एक थोड़ा सा प्रोफेशनल अपील मतलब ग्राफ गियर 1000 जैसा ज़्यादा आ रहा है। बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी ये पेंसिल मुझे लग रही है, इसको मैं यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप बेसिकली सॉलिड लाइन ज़्यादा बनाते हैं, आप ड्राफ्टिंग वगैरह करते हैं ना तो इस ड्राफ्टिंग के लिए मुझे ये ज़्यादा बेटर लगी। मुझे यहाँ पे ये वाली जो पेंसिल है, ये शेडिंग वगैरह के लिए ज़्यादा अच्छी लग रही है। एंड जो ड्राफ्टिंग वगैरह होती है, जहाँ सॉलिड लाइन्स आपको चाहिए आर्किटेक्चर वगैरह में, उसके लिए मुझे ग्राफ गियर सिक्स हंड्रेड ज़्यादा बेटर फील देता दिख रही है। तो यहाँ पे मैं इसे लिखता हूँ हेलो एवरीवन ओके तो गाइज़ काफ़ी बढ़िया है लिखने के लिए भी, लिखने वाली, लिखने के लिए अगर मैं बात करूँ तो इससे ज़्यादा डार्क इसमें मुझे शेड देखने को मिला है। एंड दोनों ही पॉइंट सेवन एम एम है तो ऐसा कोई लेड में डिफरेंस नहीं है। तो this is the Pentel Graphgear six hundred and इसकी लेड को भी हम टेस्ट करके देख लेते हैं। ओके तो प्रेशर लगाने पे भी ये ब्रेक नहीं हो रही है। तो कौन सी पेंसिल किसको लेनी चाहिए? तो गाइज़ मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप शेडिंग वगैरह करना चाहते हैं एंड आपको बहुत स्मूथ एक्सपीरियंस चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते हैं विद द 800 एंड अगर आपको ड्राफ्टिंग करनी है ना and you need a pencil जो कि मतलब ग्राफ गियर 1000 जैसी हो, बहुत ही प्रीमियम लगे पकड़ने में, एक बहुत ही solid feel they then guys you can go with the 600 तो गाइज़ अब आ जाते हैं हमारी लास्ट पेंसिल की तरफ़, जो कि Maped की तरफ़ से आने वाली ब्लैक पेप्स ये सबसे सस्ती पेंसिल है अभी तक हमारे पास यहाँ पे। तो तो गाइज़ वन नाइनटी फाइव रुपीज़ में आपको यहाँ पे तीन पेंसिल देखने को मिल जाती हैं। तो पर पेंसिल आपको यहाँ पे अराउंड सिक्सटी फाइव रुपीज़ की पड़ जाती है। इसको अनबॉक्स करते हैं गाइज़ ओके तो यहाँ पे मैंने इसको ओपन कर लिया है एंड हमारी ये पेंसिल्स जो है वो बाहर निकल के आ गई हैं। तो इस टाइप की ये तीन पैक में से हमने एक पेंसिल निकाल ली एंड काफ़ी अच्छी फील ये मुझे दे रही है। For the price of sixty five rupees ना काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी मुझे यहाँ पे लगी। एंड आपको पता है इस प्राइसिंग में अराउंड फिफ्टी फाइव सिक्सटी रुपीज़ में यूनिबॉल की काफ़ी सारी पेंसिल आती है यूनिबॉल शालाकू एस तो उसको भी यूनिबॉल क्लिफ्टर तो उस वीडियो को भी आप चेक कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में एंड आई बटन पर लिंक डाल दूंगा। तो गाइज़ यहाँ पे इस टाइप की बिल्ड क्वालिटी हमको देखने को मिलती है। यहाँ पे काफ़ी अच्छी रबराइज बॉडी है, थोड़ी सी ज़्यादा थिक है ये pencil as compare to other pencil, थोड़ी ज़्यादा थिक है। एंड यहाँ पे आपको इस टाइप का नीचे वाला सेक्शन देखने को मिलता है। ऊपर से आप इसको प्रेस करेंगे तो ये इस टाइप से डिस्पेंस करती है। यहाँ पे इसका जो डिस्पेंसिंग की जो फीलिंग है वो काफ़ी अलग है। यहाँ पे ऐसा कुछ ग्रिप का, यहाँ पे ऐसा कुछ मुझे इसमें ग्रूव्स देखने को मिल रहे हैं जो कि रगड़ खा रहे हैं, तो एक अलग ही सा फील दे रही है डिस्पेंस करते टाइम। ये काफ़ी अच्छा फील मुझे लगा है, इसको मैं अंदर कर देता हूँ। एंड अच्छी बात यह है कि ये एक ऑटोमेटिक पेंसिल है। और ऑटोमेटिक का मतलब है कि यहाँ से इसकी जो लीड है आपको दबाने की ज़रूरत नहीं है, आप जैसे लिखते जाएंगे ऑटोमेटिक बाहर आती जाती है। इससे मैं शेड करके देखता हूँ यहाँ पे, तो ओके काफ़ी स्मूथ चली guys. For the price of sixty five rupees guys ये काफ़ी स्मूथ चल रही है। एंड आप देख सकते हैं कितना कंटिन्यूस शेड आ रहा है, तो बहुत ही प्यारी पेंसिल है for the price of rupees sixty five. काफ़ी डार्क है, एंड रेगुलर राइटिंग के लिए भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इससे मैं लिख के देखता हूँ तो ओके हेलो एवरीवन। तो अभी तक का one of the best experience इसने मुझे लिखने का दिया है। तो अगेन यहाँ पे काफ़ी प्यारी ये चल रही है। यहाँ पे इससे मैं लिखता हूँ this is the Maped. Okay, तो यहाँ पे ये टूट गई है। तो जैसा आपने देखा कि यहाँ पे लिखा है कि ये टूटेगी नहीं, पर आप ज़्यादा निकालेंगे तो डेफिनेटली ये टूट जाएगी। तो गाइस ये पेंसिल काफ़ी स्मूथ चली है। इस पेंसिल की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि जैसे ही आप इसको यहाँ पे दबाते हैं ना तो ऑटोमेटिक यहाँ पे लेड बाहर आती जाती है, आपको बार बार इसको रिट्रैक्ट करने की ज़रूरत नहीं मिलती। तो फॉर स्टूडेंट्स ये मुझे काफ़ी ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन लगा है। तो गाइस ये थी वो सारी Mechanical Pencil जो आपने इस वीडियो में देखी। एंड अब हमारा फाइनल वर्डिक्ट क्या है कि इसको कौन सी पेंसिल लेनी चाहिए। तो यहाँ पे गाइस अल्टीमेटली अगर आप एक स्टूडेंट है ना और आपको नॉर्मल पेंसिल चाहिए for regular writing and note taking, तो यहाँ पे सबसे बेस्ट पेंसिल है मैपेड की ऑटोमेटिक 0.5। ये काफ़ी ये काफ़ी मुझे बढ़िया पेंसिल लगी and for the price of sixty five rupees काफ़ी अच्छी क्वालिटी ऑफर करती है एंड बहुत ही स्मूथ चलती है। नेक्स्ट अगर आप एक इंजीनियर हैं या अगर आप एक आर्किटेक्ट हैं, आप ड्राफ्टिंग के लिए पेंसिल देख रहे हैं, तो गाइस फॉर ड्राफ्टिंग यहाँ पे मुझे सबसे बेस्ट पेंसिल लगी है अगेन पेंटल की ग्राफ गियर 1000। तो ये काफ़ी प्रीमियम पेंसिल है गाइस, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है एंड ये सालों साल आपको चलेगी क्योंकि मेटेलिक बिल्ड क्वालिटी है। बट अगर आप इसका एक सस्ता अल्टरनेटिव देख रहे हैं, आपको मेटेलिक क्वालिटी नहीं चाहिए एंड आपको प्राइस लगभग वन फोर्थ चाहिए गाइस, तो आप जा सकते हैं यहाँ पे पेंटेल की तरफ से आने वाली ही दूसरी पेंसिल के साथ, जो कि है पेंटेल की ग्राफ गियर 600। यहाँ पे ये जो क्वालिटी आपको ऑफर करती है for the price of two fifty rupees वो एक्सेप्शनल है। वन फोर्थ इसका pricing as compare to this pencil. तो guys for the price of two fifty rupees बहुत अच्छी क्वालिटी ऑफर करती है। वन फोर्थ इसका price as compare to Graphgear 1000। यहाँ पे ये इतनी ज़्यादा इसमें मेटल यूज नहीं हुआ है, बट गाइस होल्ड करने पे ना आपको ये मेटेलिक सा ही पूरा फील देती है, ये मेटेलिक सेक्शन है इसका, तो बहुत ही हाई क्वालिटी इन शॉर्ट ये फील देती है। And for the two fifty price rupees and for the tag of two fifty rupees guys this is totally worth it. तो अगर आपको ड्राफ्टिंग के लिए चाहिए तो 1000 में ये एंड टू फिफ्टी रुपीज़ में ये बहुत अच्छी पेंसिल है which is Graphgear 600। And guys अगर आप देख रहे हैं स्केचिंग के लिए कोई पेंसिल एंड आपका बजट है अराउंड टू फिफ्टी रुपीज़, तो आप जा सकते हैं साकुरा के कॉम्बो पैक के साथ हमारे ये वाले। तो यहाँ पे जो साकुरा की मुझे पेंसिल थी ये प्लास्टिक बिल्ड में आती है, बट गाइस काफ़ी अच्छी लगी for the price of two seventy five. आपको यहाँ पे एक रेजर भी देखने को मिलती है, कुछ लेड भी देखने को मिलते हैं एंड इसका जो पॉइंट नाइन एम का वर्जन है आ, मुझे काफ़ी पसंद आया। अब ये तो आपके स्केचिंग पे डिपेंड करता है आपको कौन सा लगेगा। काफ़ी लाइट पेंसिल है, अगर आप उसको लॉन्ग आवर्स तक भी यूज़ करते हैं तो आपको उसका वेट बिल्कुल फील नहीं होगा। तो स्केचिंग के लिए मुझे ये काफ़ी अच्छी पेंसिल लगी। तो गाइस ये था हमारा एक mega comparison on mechanical pencils. आपको कौन सी वाली इसमें Mechanical Pencil सबसे ज़्यादा पसंद आई मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। एंड गाइस हम नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ पे लेके आए आप सभी को मुझे आइडिया सजेस्ट करना है। जो सबसे बेस्ट आइडियाज होंगे उन पर डेफिनेटली हम एक बहुत अच्छा कंपेरिजन बनाएंगे एंड आप सभी के लिए एक हाई क्वालिटी नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे। तो गाइस मैं मिलने वाला हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप चेक कर सकते हैं हमारा part one of mechanical pencils का वीडियो एंड हमारा नेक्स्ट लेटेस्ट वीडियो यहाँ पे क्लिक करके। तो मैं मिलूंगा आपको इन द नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए guys take care, bye bye.